जय हिंद बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाऊंगी शब्द रूप मातृ। ऋकारांतः स्त्रीलिंगम। ऋकारांतः क्यों कहा जाता है? क्योंकि आप यहाँ देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो तय के नीचे मात्रा दी गई है वो री की मात्रा होती है, इसलिए इसे कहा जाता है ऋकारांतः। और स्त्रीलिंगम क्योंकि माता जो शब्द है वो स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है, तो इसलिए इसे कहेंगे मातृ ऋकारांतः स्त्रीलिंगम। तो देखें, ध्यान दें सभी, विभक्ति एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम, तीनों वचनों में शब्द रूप और सभी विभक्तियों में दिया गया है। तो ध्यान दें सभी, प्रथमा विभक्ति में माता का रूप किस प्रकार से चलता है? माता, मात्रौ, मात्रः। द्वितीय विभक्ति मात्रम, मात्रौ, मातृ। तृतीय विभक्ति मात्रा, मातृभ्याम, मातृभिः। चतुर्थी विभक्ति को किस प्रकार से पढ़ेंगे? मात्रे, मातृभ्याम, मातृभ्यः। पंचमी विभक्ति पर ध्यान दें, मातुः, मातृभ्याम, मातृभ्यः। षष्ठी विभक्ति मातुः, मात्रोः, मातॄणाम। सप्तमी विभक्ति मातृ, मात्रोः, मातृषु। संबोधनम हे मातः, हे मात्रौ, हे मात्रः। तो इस प्रकार से शब्द रूप मातृ का आप अपनी कॉपी में करेंगे। इसके बाद ध्यान देंगे धातु रूप क्री। क्री का अर्थ होता है करना। लट लकारः वर्तमान काल में हम इसे पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं पुरुष कितने होते हैं? तीन पुरुष होते हैं, प्रथमः, मध्यमः, उत्तमः। इनके ऊपर हेडिंग मेंशन नहीं है बच्चों, लेकिन आपको यहाँ पर हेडिंग लिखनी होगी एक वचनम, द्विवचनम और बहुवचनम। तो हम क्री धातु को लट लकार में किस प्रकार से पढ़ेंगे, ध्यान दें। करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति, करोषि, कुरुथः, कुरुथ, करोमि, कुर्वः, कुर्मः। तो इस प्रकार से क्री धातु को आप अपनी कॉपी में करेंगे। नेक्स्ट लकार पर ध्यान दें, लंग लकारः भूतकाल। प्रथम पुरुष में किस प्रकार से पढ़ा जाएगा? अकरोत, अकुरुताम, अकुर्वन। मध्यम पुरुष में अकरोः, अकुरुतम, अकुरुत। उत्तम पुरुष में अकर्वम। यहाँ बच्चों थोड़ी मिस्टेक है, कवरम लिखा हुआ है तो यहाँ आएगा कर्वम, अकर्वम, अकुर्व, अकुर्म। तो इस प्रकार से क्री धातु का लंग लकार में रूप चलता है। इसके बाद ध्यान देंगे लिरिट लकार है क्री धातु में। करिष्यति, करिष्यतः, करिष्यन्ति, करिष्यसि, करिष्यथः, करिष्यथ, करिष्यामि, करिष्यावः, करिष्यामः। तो इस प्रकार से तीनों पुरुष और तीनों वचनों में आप लिरिट लकार क्री धातु को लिखेंगे। ओके, इसके बाद है लोट लकारः। आज्ञार्थक, जब आज्ञा ली जाती है तब लोट लकार का प्रयोग किया जाता है। तो इसका रूप किस प्रकार से चलता है, चलिए पढ़ते हैं। करोतु, कुरुताम, कुर्वन्तु, कुरु, कुरुतम, कुरुत, कर्माणि, करवाव, करवाम। तो किस इस प्रकार से आप लोट लकार में क्री धातु के शब्द धातु रूप को लिखेंगे। नेक्स्ट है, और नेक्स्ट के साथ साथ लास्ट भी है, विधिलिंग लकारः। चाहिए के अर्थ में विधिलिंग लकार का प्रयोग किया जाता है। तो चलिए आरंभ करते हैं। प्रथम पुरुष में कुरु, कुर्यात, कुर्याताम, कुर्युः। मध्यम पुरुष में कुर्याः, कुर्याताम, कुर्यात। उत्तमः, उत्तम पुरुष में किस प्रकार से रूप चलेगा? कुरियाम कुरियाम कुरियाम। तो इस प्रकार से सभी बच्चे क्री धातु को सभी लकारों में अपनी कॉपी में करेंगे। हालाँकि जितने भी आपने अभी तक धातु रूप किए हैं, उनसे थोड़ी सी डिफिकल्टी आपको इन्हें लर्न करने में आएगी, लेकिन थोड़े से अभ्यास से ही आपको ये शीघ्र ही लर्न हो जाएँगे। ठीक है? शीघ्र ही याद हो जाएँगे आपको ये, लेकिन थोड़े से अभ्यास के पश्चात। तो सभी बच्चे आज शब्द रूप और धातु रूप अपनी कॉपी में सुंदर सुंदर हस्तलेख के साथ करेंगे। धन्यवाद।